हलो इन वेलकम टू आल अफ यू मैसेल्फ दीपक देवांगन और आप देख रहे हैं एग्रिजीव एग्रिकल्चर एंड बैलाजी की इंसम पूर्ण सरल और सटीक पढ़ाई और हिंदी इंग्लीज नोट्स के साथ पढ़ाने वाली यूटूब की एक मात्र चैनल आज की इस स्कवल है वह हमको जो है कुछ इस तरल से सिसमें दिखाई दे रहा है इसमें कुछ चीजें नीची की तरफ हमें इसमें बेसल बिट बनाए किसे बनेगा सयब कसे क्या काम होता है और कैसा बस्तित रहते हैं के फीज के अंदर इसको हम पूरा डिटालों इसमें देखने वाले हैं ऐसा वीडियो आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेगा तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है था हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक इन से जरूर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके और उनको इनका लाब मिल सके तो आज हम लोग देखेंगे पूरा प्लेक्रड इसकेल को देखने वाले हैं तो यह रहा हुआ उसका डाइग्राम मैंने यहाँ पर कुछ डाइग्राम पहरे एंक्रूट कर दिया हूं तो इसका डेबलाप्मेंट जो है कैसे हो रहा रहा है है जो की डेबलेमेंटल है ठीच जिसमें क्या चीज पाए जाते है और क्या हों रिए हैं हमारे लिए या फीशेचंट के लिए अवस्क्त होते हैं इसको हम प्रों देखेंगे तो सुरु करते हैं हमने यहां पर हमारा जाता है ठीक है जैसे कि आप देखें पर इसका structure देखेंगे, structure के रुप में हमारे पास structure औरitter scale, तो play card scale को जो हमारा play card scale है, जो हमारा play card scale है, अर्थाज जो feces का play card scale है, वो दो भागो से मिलकर बना होता है, पहला जो भाग है, उसको बोलते हैं हमारे पास जो है इसमे बेसल प्रेट कहते हैं दुसरा भाग जो रहती के सि "... शुरी र saus राती है जो और नरेते हैं । कि सेता मतलब जो 5 भाता है ऐस में जो है अल algumas आपका बेसल प्लेट क्रेक्टिव般 बना होंता है अब這 रिसके प्लेक्टिव टीसु इसके बेसल प्लेट कशीप dynamics Sel मลना हुता है तुबा कूलड कलसिपाइड टीसु से मिलकर बना होता है कि काटिवुला कूलर कोल्सिपऀड नियुक्तर टीशु इसमें होता है क्यों कि इसके लिए क्या चाहिए इसको एक मज़बूति चाहिए टो मजबूति होने के लिए इसमें कैल्सीफाइड टीशु से मिलकर वो बना हुआ रहता है तब भी वह मजबूति रहेगा और इसके सरीर को सुरक्षे प्रदर वो कर पाएगा। उस दर इसमें लिखे हैं हमने, जो है बेसल फ्लीड के सेंटर रिजन पर एक एक besolid होता है, जिससे pulp cavity कहते हैं, जो हमारी पास besolid होता है, जैसे हम diagram को और लाये, तो diagram को आप यहां पर देख सकते हैं, यह इसका basal plate है, یہ यह जो हमारा पूरा बेसल प्लेट है यह पूरी तरस किससे आपका केल्सिफाइट जो है टीसू से मिलकर बना होता है केल्सिफाइट टीसू की कारण ही यह थोड़ा सा कठोर होगा और डर्मिस लेयर से चीप करेंगे और इसमें अपका फर नामा है यह जै आपको दिखाए जरहा है ओपनिन इसमें कैसे ऊसका हुआ ठीक है डाइग्राम के साथ हम इसमें पृट जाएंगे कि कैसा इसमें होते जाता है यहां को समझ में आए गया होगा अब देखते हैं हमारा pulp cavity है तो pulp cavity filled with vascular connective tissue pulp cavity जो है vascular connective tissue से filled होता है vascular का मतलब होता है सिधा सा आपको अगर नहीं पता है तो मैं इसको बदलता हूँ vascular मतलब होता है जिसमें nerve fiber या blood vessels या lymph इसमें पायता है मतलब vascular नहीं कि जो है आदान पदान का काम जो करने वाला जो रहता है उसको बलते है vascular connective tissue या vascular कहते हैं जिसमें ज्यादस ज्यादस में liquid का या जो कोई भी तरल पदार था है हमारे body में या किसी भी के body में उसको जो है ले जाने का और लाने का काम करने आले को हम लोग vascular कहेंगे ठीक है तो इसमें vascular जो है इसमें connective tissue से मिलकर बना होता है फिर है pulp containing numerous odentoblast odentoblast sales से मिलकर जो है बना होता है मदलब कि जो है आपका pulp cavity जो है numerous odentoblast sales से मिलकर बना होता है odentoblast एक पकार के sales का group होता है ठीक odentoblast का group होता है इसलिए इसको odentoblast कहते हैं जो कि आपका dentine forming sale होता है जो कि क्या करेगा यह जो dentine रहता है इसका forming sale होता है मतलब इसको निर्मान करने वाला sale रहता है ठीक है यहाँ लग आपको समझ में आगे होगा कि जो हमारा pulp cavity रहते हैं उसमें जो है आपका numerous numerous odentoblast जो है पायाता है जो कि आपका dentine का formation करते हैं ठीक है और इसी जो हमारा numerous odentoblast है इसी के अंदर आपके blood vessels रहेंगे साथ इसमें nerves रहेगा यहाँ लिंफ चैनल इसके अंदर पाया जाता है ठीक है blood vessels, nerves और लिंफ के चैनल इसके अंदर होगा फिर हम इसमें देखते हैं इसका दूसरा भाग spine को देखेंगे मतलब यह जो है हमारा total सा यह पूरा यहाँ पर complete होता है हमारा basal plate जो है complete होता है यह भी basal plate है उसका यह इसमें complete होता है हमने इसमें क्या पढ़ है कि यह आपका calcified tissue से मिलकर बना होता है ब्लड बेसल के साथ इसमें जो है आपका ब्लड बेसल के साथ इसमें जो है नॉफ्स रहते हैं नॉफ्स रहेंगे साथ इसमें जो है लिम्फ रहेगा तो इसमें लिम्फ भी इसमें पायाते हैं तो आपके इतना सारा चीज़े इसमें इसके अंदर जह वो present होता है दिलिंफ अगरा और blood vessels भी पूरे इसमें पायाते हैं अब अपने को देखना है इसमें कि यह जो हमारा यह रहा हमारा क्या है spine तो यह spine का formation इसमें कैसे होता है तो इसको हमको देखेंगे और spine कैसे होते हैं इसकी सरचना कैसा होता है तो अब इसमें आते हैं हम लोग spine में आते हैं तो देखो यह क्या है देखो अब यहां पर लिखेंगे हमने spine तो body को cover किये हुए काटेदार spine spine का मतला भी क्या होते है काटेदार होते है तो यह काटेदार होते है जो की spine flat and trillion होता है flat और trillion का अर्थ यह है कि इसमें आपका तीन spine पायाते है यह की इसमें आपका चीज़स क्या पायते है एस immense pain यह और यह होगा तो तीन spines होते हैं इसलिए इसको trent ह gluten कहते है ठीक है अब उसके बाद आगे इसमें आते हैं है ट्रीडेन हो गया और यह आपका बोडी के बाहर बैकवर्ली डारेक्टेड होते हैं पीछे के और इसमें रहता है अब इसमें देखना हमको डेवलपमेंट देखेंगे तो डेवलपमेंट जो है इसको समझना बड़ा ही आसान है आपको ज्यादा दिक्कत इसमें नहीं होगा बस इसको देखते जाएं तो डेवलपमेंट और प्लेकॉड इसकल का डेवलपमेंट जिसमें कैसे होगा इसको हमको देखना है तो क्या बोलना है मीजोडर्म की कुछ सेल जो है एक जगह पर इखटा हो जाता है और डर्मिस के ऊपर यह प्रकिया चलती है तो मीजोडर्मा क कबग कुछ जो Ciao एक सेल होते हैं वो एखटा होना शुरू होते जैसे कि iates puppy नाहिए ढ़र हो गाओ इसका डिरमीश हुआ हैं और ये इसका जो है एसको Wak我不知道 ईतरी जो है और इदर टुब़र आपके पास जो है वब डर्मिश्क लेर होता है वो धीरे-धीरे क्या करने लगेगा कुछ इसके द्वारा ही हमने जो है ओडेंटो ब्लास सेल का निर्मान होगा ठीक है मेलपिगी सेल जो ही खटा होगा और यह है आपका ओडेंटो ब्लास सेल है तो इसका ओडेंटो ब्लास सेल का इसमें निर्मान हो रहा है तो यहाँ पर आपके पूरा यह जो है यह जो octoplast cell है है । दिखा का सबने लगेगा अपने growth के कारण यह्याँ पर है निवान होगा जो कि इसके में थोड़ा सा उपर मीजोडर्मल लेयर में इसकी जो होती है मीजोडर्मल की जो सेल सोती है वो जो है एक्युमिलेशन होने लगता है मीजोडर्मल सेल ठीक है तो यहां पर जो हमारे पास पाजाएंगे मीजो डर्मल डर्मल सेल जो रहेगा ये क्या होने लगेगा एक अग्यूमिलेशन होने लगेगा और एक्यूमिलेशन होने की कारण ही इसमें हमको ओडेंटो ब्लास सेल का निर्मान जो हुआ जैसे कि यह हुआ तो इसके करणस यहां पर देख सकते हैं अभी कैवेटी का निर्मान हुआ है कैवेटी बना है तो इसी कैवेटी को हम लोग बोलते है पल्प कैवेटी है ना और इसी पल्प कैवेटी के अंदर इसमें बहुत सारे जो है हमारे पास और सेल का निर्मान जो हो जाते है इसको कैवेटी कुलाई बोलते है तो कैवेटी के अंदर निर्मान जो होगा पल्प कैवेटी के अंदर होगा क्या यह पल्प कैवेटी के अंदर जो है तो इसमें आपका कै कैनली कुलाई के निर्मान ऐसा होता है इस तरह से इसमें कैनली कुलाई के निर्मान होगा ऐसा तो इसमें कैनली कुलाई का भी इसमें निर्मान होने लगता है ठीक है और यह जो है होगा क्या आगे जब इसमें जाएगा तब थेवरी देख लेते हैं फिर और बताऊंगा में तो जो एक कुमलेशन हो था हमारे पास ऐहां पर है यहां हुदा इसकीु हम भूल्का लुख है उस लोग तो हुनने क्या बोल दिया हमने डर्मल पैपिला कहें ठीक है तो यह जो डर्मल पैपिला हमारे पास होते हैं और इसी डर्मल पैपिला के धुरूर दिरे दिरे यहां पर ऐसा इस तरह से इसमें वह निर्मान हुआ है ठीक है तो यहां पर हमने और लिखे हैं देखें यहां पर हमने इस्पाइन लिखे हैं इस जो है इसमें इन। इन्यव का मतला है कि जो बाहर का तो बहुत जुल ... डेखनों की बिलेगा युक युच लिखे हैं तो पहले इसमें देख लेते हैं तो और क्या हमने यहाँ पर लिखे है है ठीक है देर्मल पेपिला की ऊपर आपके ऊडेन्टोप्लास से लगा और इसी अवस्था में पल्प केविटीvention कि निमान हो ता है देखके हमने बूला था वही हो रहा यहांपर पल्प के वेटिका इसनम निमान हो रहा हैowej और देर्मर पेपिला दिरे दिरे जहें उपर के और जो ग्रोख करने लगता है वह एपीडर्मिस को पूश करता है डर्मल पेपिला जहें दिरे दिरे गुरूथ करेगा उपर के और उसको पूश करते जाएगा और ब्लड बेसल प्लेट और इस्पाइन की आकरिती ले लेता है बेसल प्लेट और इ यूनिट क्या हो इसका औ्टेंट अजहां है उसको होसके उसको नान lenजा काम करएंगे और ब्लेसल प्लेट vitro dentine का स्रावन करती है enamel like vitro dentine का स्रावन मतलब कि आप सीधा से यहाँ पर डाइग्राम में आपको मैं इसमें दिखाता हूँ कि आप पर हमने दिखे थे दिखो enamel यहाँ पर लिखा हुआ है तो यह enamel का स्रावन हुआ है emelo blast cell के द्वारा जो है वो हुआ in-amel like in vitro dentine in-amel के like in vitro dentine का formation कर जैसे हमारे दाथ तो हमारे दाथ के उपर enamel पायाता है तो उसी तरह सिसके उपर जो है आपका vitro dentine कि स्रावन करेगा enamel के जैसे तो हमारे दाथ की सरचना जैसे रहता है वैसा ही इसमें भी आपका इसके जो scale से उसमें भी वैसी वो रहेगा और कि enamel like उसमें formation होगा इससी इसका आप देखी यहाँ पर और diagram इसका developmental है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले क्या हुआ जो मिजो dermal जो sale था हमारे पास मिजो dermal sale था वो धिरे-दिरे accumulation हुआ तो क्या बन गए हमारे पास dermal papilla का नियमान कर दिया dermal जो papilla फिर दिरे-दिरे यहाँ पर इस में growth होने लगा इस तरह से growth वह करने लगा है और दिरे-दिरे जब इसमें growth होने लगा तो यह जो है कुछ इस तरह से और इसमें खाज बन गया तो खाज बना तो यही हमारा क्या है देखो डर्मल प्पिला यह रहा पूरा और इसके अंदर पर आपका पल्प केविटि का इसमें निल्मान होने लिएगा अगर धिरी धिरी वसांसाथ इसके ऊपर पर आपका inamel organ inamel organ के रूप में आपका क्या पायते हैं आपका जो है inamel organ के रूप में आपका एक चेल्स पायता है जिसको बोलते हैं emeloblast cell तो यह रहा उसका emeloblast cell तो यही emeloblast cell जो है आप में किसका निर्मान करेगा आपका inamel like in vitro dentine के निर्मान करेगा कुछ इस तरह से यहां पर आपका inamalto life फिर और चल कर यह है क्विज रसे डेख सकते हैं इसमें यह पूर्छीuje 7 के ऑंदर आपकेмов kanty हो गया और यहां पर जो है इसमें डेंटाइम के निर्मार्वव हो गया तो यह उसका डेंटाइन है जो कि बहुती मजबूती के साथ इसके साथ जुड़ा हुआ रहता है और यह नीचे का जो इसका बेसल प्लेट हो गया और इसके पल्प कैविटी में आपका सिधा सा ब्लड वेसल नर्वस और लिंफ जो है वो वेसल इसके अंदर पाए जा